अपना साहि ते लेके हाज़ना ओशो जिस दे विच मैं तो ภी मौलगात करवान औहाँ ग्लामर दी दुनिया दी महान उस्ति आदे ना ते ओ अगयाँ उस्तिय जना ंल मैं तो Here POLकान करवारे औहाँ ओने दभंग मूवी दे दभंग डिरेक्टर जी हा दोस्तो अभिनव सिंक शब्र आज ओननाल गाल बाद करांगे, ओनना दे लाइफ बारे, मुवी मेकर बारे ते ओनना दे फिल्म दे बारे ते आओ शुरू कारदें जी, PTC शोकेस सद्सरीकाल अबिनम्ट जी, सद्सरीकाल नमस्ते तोहड़ा बाद बाद सुवागेदा जी, शुक्रिया जी, सब तो पहला एदसों की पंजाबी सहमाई लोगे ना थुष्यादी थोड़ी बद गुष्याद करांगे ते तुसी कोशिश कोरियों पंजाबी दे विच गाल करन अबिनम्ट जी, जमेकी सानु सारा नुपता है, जो तोहड़ी पहली फिल्म सी, दबंग, वो अटॉप अल-time blockbuster दे विच आ चुकी, इन्नी शुरुवादे विची इन्नी जादा तरक्की मिलना, किस तरा दा फील होना है? बहुत अच्छा फील होना है, बहुत वदिया फी तो क्या पुब्लिक कंजम्शन के लिए मेरी पेली फिल्म थी दबंग, तो मैं बड़ा नया था दबंग में पर उस वहां तक पहुंचने के लिए मैंने 15-17 साल अलड़ी महनत की ती, वो कोई नही जानता 2010 दबंग लेके आये, उस तो पहला तो उसी बहुत जाना मेंनत की ती, लोगना थोड़ा शेर करना चाहूंगे कि तो उसी डायलोग किस फिल्म ले लिखे, या राइटिंग दे शुरुवाद की ती, या डिरेक्शन दे शुरुवाद की ती, की की सीरियल सी? मैंने राइटिंग से शुरुवाद की थी, 1995 में जब नहा नहा इंडिया लिबरल मार्केट हुआ था, सैटलाइट टेलिविजन आ रहा था, तो एक चैनल आता था, होम टीवी, होम टीवी पे एक सीरिल था, तरिकाल, जिसमें मैं और अनुराग किश्यप दोनों डायलोग से शुरुवाद किया था, उसके बाद कभी-कभी, सुपर हिट मुकाबला एक गानों का प्रोग्राम था, उसमें एंकर स्क्रिप्ट लिखता था, उस सब लिखते-लिखते मुझे, 1998 में एक फिल्म मिली थी, जंग, जिसमें Sanjay Dutt और Jackie Shroff, रवीना टंडन थे, वो फिल्म ल 2000 में मेरा पहला सीरियल आया था, स्टार प्लस पे, डर, इसके हीरो थे, इर्फान खान और केके मेनन, तो अभी दोनों सब स्टार्स हो गए हैं बड़े-बड़े, उसके बाद दिल्ली में एक पॉलिटिक स्पेस शो बनाया था, राजनीती, फिर एक हॉरर शो के कई एपिस मेरी मीटिंग हुई मनी रत्तम साब से तो उनको एक एक एसिस्टेंट चाहिए था, जो राइटिंग भी जानता हो और डिरेक्शन बाग्राउंड से हो, तो आई तो अगर उसमें मनी रत्तम सबसे बड़ा नाम थे, और अगर किसी को एसिस्ट करना है तो इनको करना जो तो हड़ी नवी फिल्म है, उस दे बारे पागल करिये बेशर्म, सारे जान देने की बेशर्म तड़ी फिल्म आरी है, जिस दिवच रनवीर कुबूर जी ने, उस दिवच तुसी खुद सारी स्टोरी लिखी है? तो सारी स्टोरी नहीं मैं हमेशा एक को राइटर रखत करता हूं, तो जैसे दबंग में दिलिप शुकला से स्टोरी ली थी मैंने, तो दिलिप शुकला मेरे पार्टनर थे, राइटिंग पार्टनर, फर्स द्राफ्ट दिलिप शुकला ने लिखा था, उसके बाद सारे सबसीक्वेंट ड्राफ्ट मैंने लिखे थे, वैसे ही इस इंडस्ट्री दे विच बहुत सारे डिरेक्टर्स खुद मुवीज लेख रहे हैं इस देपिछे की रीजन है कि इंडस्ट्री दे विच राइटर्स दी कमी है या फिर एक नवा एक्स्पीरियंस लेना चांदेने राइटर्स की कदर नहीं है राइटर्स की कदर नहीं है क्योंकि पब्लिक जो है वह हीरो और हीरो के पागल है यहरो Đ зна고 हीरोईनों के पागल है और फिर थोड़ी बहत पूछ होती है तोर डिरेक्टर्स की होती है तो जब कोई अच्छा लिखना सीख जाता है और अच्छा लिखने लगता है तो फिर उसको लगता है कि यार इसको डिरेक्ट भी मैं ही करूँ तो अच्छा रहेगा उसमें मुझे ज्यादा नाम मिलेगा ज्यादा शोरत मिलेगी ज्यादा पैसे मिलेंगे तो इस वज़े से काफी सारे राइटर्स डिरेक्टर बन जा रहे हैं तो मुझे भी पर्सनली राइटिंग का काम ज्यादा चैलेंजिंग लगता है डिरेक्शन से अभिनव जी जो तुहाड़ी नवी फिल्म आ रही है बेशर्म ओदे बारे आपा बहुत सरी अंगलना करांगे पर दोस्तों वेला होगे जी ब्रेक्टा मिलने जी ब्रेक्टो बाद ब्रेक्टो बाद इक वरी फेर तुहाड़ा बहुत-बहुत स्वागता है पीटीसी शोकेस देवेच शड़नल आज मौझूद ने अभिनव कषभगी जो की नवी फिल्म ने अधिया यहारी बेशर्म ओन अधिया फिल्म और दीरेक्टर भी ने ते राइटर भी लेए अभिनव जी होना पर गल कर दे तो हाड़ी फिल्म दे बारे बारे इस दे दे बारे सानु दस ओ यह जो टाइटल तुसी लेकर आया हूँ उस तो पहला तुसी लेकर आया दबंग तोहड़ी फिल्मादे टाइटल होंदे थोड़े जो नौटी होंदे इस ते पिछ रीजन किये तोही एस फिल्म देख नौटी हूँ दिखता बहुत चरीफ हूँ तो मुझे इस तरह की चीज़ें अच्छी लगती है और क्या टाइटल थोड़ा खुराफाती होता है तो थोड़ा ध्यान खीचता है नोटिस होता है तो तो दबंग में भी था कि और दबंग होना या बेश पर दबंग होना बहुत अच्छी बात है तो मैं तो भी बेच रहा हूँ एक ख्याल बेच रहा हूँ कि अगर बेशर्म ही से काम करो तो जरूर होता है तो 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 थी इस फिल्म देविच रणबीर कपूर नो लाए तो इस दे पिछे की सोच थी कि तुसी शुरू तो ही यंग लड़का चाहिए था और यंग लड़का जब चाहिए तो यंग्स्टर्स में नंबर वन आज की डेट में इंडिया में है रंबीर कपूर मतलब वो तो इतना बड़ा स्टार बन चुका है कि अब वो खान से भी कंपीट कर रहा है तो मेरे लिए रंबीर कपूर के अब चाहिए नहीं कि को और कौन हो सकता था तो उसी एक्टर ही नहीं उसे अच्छा इंसान ही नहीं मिरे को बहुत मज़ा है वो एक्टम अच्छे दोस्त पार्टनर्शिप की तरह है हम लोगों ने काम किया हर चीज़ डिसकुस की मौजमस्ती की और वो भी खुरापाती ब तो दोनों मिलके बदमाशियां करते हैं को यह हुची बदमाशी जो तो तो शेयर करना चाहिए नहीं च्छोटी बदमाशी अब जैसे यह डायलोग था कि चुलबूल नाम रख लेने से दबंग नी बन जाता है और मुझे पता था यह डायलोग रखेंगे फिल्म में तो ग जाली देंगे मजा आएगा तो जैसे पिक्चर में हमने गाना तेनु वेख्या तो यह जाना सनम उसको पंजाबी बना के डाला के डाला की लोग क्या किते हैं थोड़ी गालियां से भी पड़े तो यह खुराफाती है और कुछ नहीं है बर वाकी सब मजे के लिए और यही का कॉंसेप्ट है कि जो जो चीजें हम छुपके करते हैं और कार्पेट के नीचे निकाल यह एक ऐसा करेक्टर है जो सब कार्पेट के नीचे से निकाल के सामने रख देता है वो बेशर्मे यह बेशर्मी है और वो सच को सामने ला रहा है जूट नहीं बोल रहा है और यही अठीक बात दभंग देविच चुल बलपांदे बड़ा है अजी का नाम है इस फिल्म देविच की चीजज थो बाई फेमस होई कि जो तुस्य सोचते हो बेशर्मी बेशर्मी बहुत फिमज़ उगी मेरे क्याल से रंडिर कपूर को फिर बेशरम कपूर लोग बोलेंगे तो अच्छ लगेगा मैं चाहता हूँ कि उसको लोग बेशरम जिदर जाए वो बेशरम कपूर बोले ताही ताही मुवी सक्सेस्फुल होगी जद लोगी सारे बोले तब कर एक कौता चलेगा कि पिक्चर सक्सेस्फुल ठीक है जी ठीक है दोस्तों बाथ सारी अंगलना करांगे इस फिल्म दे बारे इस दे मुजिक दे बारे ते होर करेक्टर्स दे बारे वेला होगया जी ब्रेक दाओ बल देयां ब्रेक तुबार ब्रेक तुबार इक वरे फेर तुहड़ा बहुत बहुत स्वागत है जी पीटीसी शोकेस दे बिच आज साड़ानाल मौजूद ने अभीनाव कश्यब जी जनने फिल्म आरी है बेशर्म असी गाल गारी सी तो हड़ी फिल्म दे बारे बेशर्म दे बारे असी ट्रेलर दे विच एक लाइन देखिए दबंग डिरेक्टर्स तरंस बेशर्म इस दे मैं चाहता हूँ कि जो लोग दबंग के फैंस थे उनको याद दिलाओं कि मैंने बनाई थी दबंग अभी बेशर्म देखो अगर उस फिल्म में मजा आया था इस फिल्म मुझ पर बरोसा रखो इसमें ही बहुत मजा आया था पर बेशर्म देख तुसी रंबीर कपूर दे रिशिक बूर और नितु सिंग उनको लेके आया हूँ मुखिल नहीं कठे करना ने वो एक ही घर में रहते हैं तो रंबीर से मिलने जाता था वो दोनों सामने होते थे उनको आप भी कर लो जी आप भी कर लो जी तो बहुत ही इसी हो गया अच्छा और आप सोचके नही थे कर दो चूछ कर कोश्ण के लिए टरर तर तह तो रंबीर से मिलने डिया थे एक एक सीड़ी चाड़ी हूँ एक एक कर लो ऑई एक चाड़ता है तो जब लू दुछ प्र पिर तो फिर यजा पुआ किस को लें गे तो आपने रहाँ वो नेूट गितू से मिलने अग तो उनक इतने अच्छे किये कि जब तक हान ही बोल दिया क्योंकि बतल लंबे रोल लिए क्या कहते हैं किया इतना अच्छा किया रोल कि उनको हान बोलना पड़ा नीतु सीख रिषिगापूर फिल्म में हस्बंड वाइफ है रिषिगापूर इंस्पेक्टर है वो हवल्दार है एकी साथ काम करते है और हस्बंड वाइफ है तो उनकी नोग जोग चलती रहती है काम पर अमिनव जी इस फिल्म दे विच तुसी पंजाब नू शूट किता है पंजाब नू शूट मतलब एकी तुसी इत्या के भी शूट किता है पंजाब दे बेच इस फिल्म दे पंजाबी टच है या रंबीर के पूर्दा जो रोल है एक फ्लेवर है इन फैक्ट मैंने अपनी फिल्म की शूटिंग शुरू ही पंजाब से की थी चंडीगर से ही और पर यहां पर हमने 35-40 दिन शूट किया है जिसमें तीन गाने भी शूट किया है तो वह फ्लेवर है पर चुकि एक फिल्म एक हिंदी फिल्म है और पूरे हिंदी बेल्ट के ओडियोंस जाती है तो फ्लेवर से बहुत ज्यादा पंजाबी नहीं है कारेक्टर्स हैं पंजाब इस फिल्म देविच पलवी शारदा नहीं लेके आयों रन्वीर कपूर देविच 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 लेके आयों रन्वीर कपूर द वो पांच-पांच फिल्में करती हैं, तो उनकी डेटें कोडिनेट करना बड़ा दिक्कत हो जाती है, और रणबीर किया वो एक टाइम पर एक फिल्म करता है, वो उस फिल्म से डेडिकेटेड रहना चाहता है, तो हम एक ऐसी लड़की चाहिए थी, जिसके पास एमारे लिए पास थी, तो हमने लड़की डूनते हैं, तो हमने लड़की बहुत और उस अदिशन के थूप पलवी शादा से मिली, वो लड़की उसके महबाप फिरोजबूर के हैं, पंजबी हैं, और दिल्ली I.I.T. में पड़े हैं, फिर ऐस्ट्रेलिया बजगाए वो लड़की उसे म पंजबी लड़की चीह, अर इसे बात की उसका पंजबी फ्लेवर देखा हैं, फिर मुझ पता हैं, तो जब उसका सेलेक्शन हो गया उसके वारे में पता चला ग्या था जब उसके सेलेक्शन तब इसके पता चला की व उस्ट्रेलियन है अप्पा गाल करांगी रनबीर कपूर दे बारे इस फिल्म तविछ अबिदम जी तुसी रनबीर नो पगड़ी देखाया है तो पंजाबी पगड़ी एक कोई सर्प्राइज लेकर आ रहे हैं पंजाबी है यह है क्या कि चुकि चंडिगाड में शूट किया उसमें एक सेग्म का ब्रूचर करना था मुझे पंजाब कर सायुकिता हैं ढही हैं है क्षी ब्रकाप्ट शेयुक्तर की सब कुछ आउनल है वयक्या इस विजाड़ी लोग देखाई करते हैं वर्ड वाइड क्या पंजाबी चिछर्ट के बना पंजाब दूरा थै कि उसको एक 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 सेग्मे तोहडी फिल्म है, एक कमेडी है, इसे विच रॉमान्स ही है, म्यूजिक बहुत अच्छा होना चाहिए है, एहुजी मूजिक मेरी फिल्मों में म्यूजिक बहुत इंपोर्टेंट रोल प्ले करता है, जैसे दबंग में भी था, उस साल सबसे बड़ा हिट अलबम था दबंग में एक गाने पर उन्होंने बनाया मुन्नी बतनाम हुई, जो मतलब मेरे कहल से अल टाइम टॉप थ्री सॉंग्स में है, तो मुझे साथ दुबारा काम करना बनता ही था, और I'm very happy, इस फिल्म में उन्होंने मिझे साथ बहतरीन गाने दिया बात, अबिनव जी इन शॉट त कि अब जो काम करो बेश करो और अच्छा काम करो बेश करो हमे faisait कमियाब होगे रही इक पर जानने जानने कि अग्धरड़ जी दाबं heroic डिरेक्टर इर्क्ärtर तर prebs बेश कि अपने स्टाइल Please दाबंग डियर्क्ठर 10 सराह बेश में एंथIch flacharram